Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। Happy life with Kanha ji की आज की इस वीडियो में हम फिर से कुछ प्रश्नों के साथ आए हैं और जन्माष्टमी से जुड़े ये प्रश्न अक्सर हमारे मन में शंका उत्पन्न करते रहते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इन सवालों के उत्तर खोज लेते हैं। जन्माष्टमी से जुड़ा सबसे पहला सवाल जो बार बार पूछा जाता है वो ये है कि क्या जन्माष्टमी की रात में 12 बजे कान्हा जी को फिर से स्नान कराना जरूरी है? क्योंकि हमने तो सुबह में कान्हा जी को स्नान करा दिया था। इसका उत्तर कुछ डिटेल में लेते हैं। जन्माष्टमी वाले दिन बहुत से लोग नए कान्हा जी की स्थापना करते हैं, कान्हा जी के नए विग्रह को घर कराते हैं और उनकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। तो जो लोग जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी को घर लेकर आ रहे हैं, उनकी प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, उनकी स्थापना कर रहे हैं, वे रात 12 बजे कान्हा जी को स्नान जरूर कराते हैं, क्योंकि उनके यहाँ कान्हा जी एक नए सदस्य के रूप में उनके घर में शामिल हुए हैं, जैसे कि एक बच्चा एक घर में शामिल होता है, जैसे कि एक बच्चे का जन्म होता है। लेकिन जिनके यहाँ पहले से ही कान्हा जी का विग्रह स्थापित है, जो पहले से ही कान्हा जी की पूजा कर रहे हैं, उनकी सेवा कर रहे हैं, उन्हें जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी का जन्मदिन मनाना चाहिए, बिल्कुल जैसे घर के किसी बच्चे का मनाते हैं। अब जैसे घर में कोई बच्चा जन्म लेता है तो जिस वर्ष वह जन्म लेता है उस वर्ष उसके जन्म की सारी विधियां की जाती हैं, लेकिन अगले साल से केवल उसका जन्मदिन मनाया जाता है, उसके जन्मदिन की खुशियां मनाई जाती हैं। अब जैसे मैं अपने घर की बात कहूँ तो जन्माष्टमी के दिन हम सुबह में ही कान्हा जी को पंचामृत से स्नान कराते हैं और उन्हें नई ड्रेस और नया श्रृंगार कराते हैं, और रात में 12 बजे उन्हें फिर से स्नान नहीं कराते, केवल धूप दीप जलाकर उनकी आरती करते हैं, पूजा करते हैं, झूला झुलाते हैं, भोग लगाते हैं, भजन कीर्तन आदि विभिन्न प्रकार से कान्हा जी का जन्मोत्सव मनाते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर एक बात कहना चाहूँगी, हर भक्त की भगवान के प्रति अलग श्रद्धा होती है, भिन्न भाव होते हैं। अपने हृदय के भावों के अनुरूप ही भगवान की सेवा करनी चाहिए। कोई और इस तरह से सेवा कर रहा है ये सोचकर नहीं, आपके हृदय के भाव क्या कह रहे हैं ये देखकर पूजा करनी चाहिए। जन्माष्टमी से ही जुड़ा दूसरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल ये आता है कि क्या जन्माष्टमी की रात 12 बजे पूजन के बाद कान्हा जी को सुलाया जाता है या नहीं? तो इसका जवाब है हाँ, रात की सारी पूजन विधि के बाद, भोग के बाद कान्हा जी को सुलाया जाता है। तीसरा सवाल है कि जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी को खीरे से जन्म कराना क्या जरूरी होता है?
तो इसका जवाब भी फिर से वही है। जिनके घर कान्हा जी जन्माष्टमी के दिन ही पधार रहे हैं, जन्माष्टमी के दिन ही कान्हा जी की प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, जन्माष्टमी के दिन ला रहे हैं, वे खीरे से कान्हा जी का जन्म करा सकते हैं। लेकिन जिनके घर में पहले से ही कान्हा जी का विग्रह है, जो पहले से ही पूजा करते हैं, वे केवल जन्मदिन मना सकते हैं। एक और प्रश्न आता है कि क्या जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी को छप्पन भोग हम लगा सकते हैं? तो इसका जवाब भी हाँ है, हाँ जी बिल्कुल लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात है कि कुछ घरों में जन्माष्टमी से लेकर छठी तक, जो छह दिन बाद छठी मनाई जाती है, उस तक कान्हा जी को अन्न का भोग नहीं लगाया जाता। केवल दूध का, माखन मिश्री का या फिर फलाहार का, फलों का भोग लगाया जाता है। तो जो लोग इस नियम को निभाते हैं वे जन्माष्टमी के दिन छप्पन भोग का प्रसाद नहीं लगाते। वे लोग श्री कृष्ण जी की जब छठी मनाते हैं, जिस दिन छठी उत्सव मनाते हैं, उस दिन छप्पन का भोग का प्रसाद लगा सकते हैं। अब एक आखिरी प्रश्न कि क्या जन्माष्टमी के दिन कान्हा जी को नए ही कपड़े पहनाने चाहिए? तो हाँ जी, नए वस्त्र और नया श्रृंगार श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन और कान्हा जी की छठी के दिन नए वस्त्र और नया श्रृंगार कान्हा जी को किया जाता है। यहाँ पर ध्यान रखते हैं कि कोशिश ये की जाती है कि दोनों ही दिन, जन्माष्टमी वाले दिन भी और छठी वाले दिन भी पीले रंग की ड्रेस कान्हा जी को पहनाई जाए। वैसे भी कान्हा जी को पीताम्बर यानी पीले रंग के वस्त्र बहुत प्रिय हैं और जन्माष्टमी के दिन पीले रंग का विशेष महत्व होता है, तो इसीलिए कोशिश करनी चाहिए कि जन्माष्टमी और छठी के दिन पीले रंग की ही ड्रेस पहनाएं। Happy life with Kanha ji की आज की इस जन्माष्टमी वीडियो में बस इतने ही प्रश्न। जन्माष्टमी से जुड़ी अगली वीडियो के साथ फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक जुड़े रहिए happy life with Kanha ji के साथ। हरे कृष्णा, राधे राधे।